NoSQL को अगर समझना चाहते हो तो सबसे पहले तुम्हें समझना पड़ेगा कि रिलेशनल database क्या होता है, क्योंकि उसके बाद NoSQL को समझना बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। अब रिलेशनल database के ऊपर जंप करते हैं। मेरे पास एक टेबल है रिलेशनल database का, मतलब बेसिकली स्ट्रक्चर होता है, ये उसका स्ट्रक्चर है। अब यहाँ पे मेरे पास 4 स्टूडेंट्स की एंट्रीज है। अब अगर सपोज मेरे पास एक पांचवा स्टूडेंट आता है जिसका नाम है मदन लाल। अब अगर सपोज मदन लाल का डेटा मुझे इस स्ट्रक्चर में एंटर करना है तो मेरे लिए कंपलसरी है कि मुझे वो डेटा इस स्ट्रक्चर के हिसाब से ही मुझे एंटर करना पड़ेगा। मतलब मदन लाल का लोकेशन, जेंडर, कॉलेज और नाम मुझे पता होना चाहिए अगर मुझे वो डेटा एंटर करना है तो। अब ये एक डिसएडवांटेज है। दूसरा डिसएडवांटेज ये है कि अगर सपोज मुझे फॉर एग्जांपल मदन लाल का लोकेशन नहीं पता तो मुझे यहाँ पे नील लिखना पड़ेगा, मैं वो स्पेस ब्लैंक नहीं छोड़ सकता, राइट। ये दूसरा डिसएडवांटेज है। और इसमें क्या होता है, इसमें स्पेस बर्बाद हो जाती है। अब यहाँ पे तुम कहोगे कि बस मदन लाल का लोकेशन नहीं पता तो उसकी जगह पे तूने नील लिख दिया तो बस एक छोटा सा स्पेस बर्बाद हो गया। बट तब क्या होगा, अगर लाखों करोड़ों अगर एंट्रीज है तो बहुत बड़ा स्पेस बर्बाद हो जाएगा, राइट। तो इसलिए स्पेस की बर्बादी ये दूसरा डिसएडवांटेज होता है। तीसरा डिसएडवांटेज ये है कि अगर सपोज मुझे मदन लाल की हॉबी भी पता है और मैं हॉबी को एंटर करना चाहता हूँ इस स्ट्रक्चर में, तो स्ट्रक्चर में कोई कॉलम है नहीं हॉबी के लिए। तो अभी इस सिचुएशन में क्या होता है, जो बड़ी बड़ी कंपनीज होती है उनको या तो डेटा को इस स्ट्रक्चर के हिसाब से चेंज करना पड़ता है या तो इस स्ट्रक्चर को उस डेटा के हिसाब से मोल्ड करना पड़ता है। जनरली वो लोग डेटा को स्ट्रक्चर के हिसाब से चेंज करते हैं, बट ये जो प्रोसेस है ये बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग और इस प्रोसेस में बहुत ज़्यादा एफर्ट्स लगते हैं। तो ये जो है ये रिलेशनल database के 3 डिसएडवांटेजेस है। कौन सा? एक तो स्ट्रक्चर के हिसाब से मुझे सारी चीज़ें करनी पड़ेगी, दूसरा टाइम वेस्ट हो जाता है, और तीसरा अगर सपोज मेरे पास एक नया कॉलम है, नई चीज़ अगर मुझे डालनी है तो मैं वो नहीं डाल सकता। और भी बहुत सारे डिसएडवांटेजेस हैं, बट समझने के लिए आपको अभी इतना जानना ज़रूरी है। अब इन सारे डिसएडवांटेजेस को एडवांटेजेस में कन्वर्ट करने के लिए आया NoSQL। अब यहाँ पे सबसे पहला डिसएडवांटेज क्या था कि मुझे स्ट्रक्चर के हिसाब से चीज़ें करनी पड़ रही थी, मतलब अगर सपोज मुझे लोकेशन नहीं पता तो मेरे लिए प्रॉब्लम हो जाता था। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे अगर सपोज अब यहाँ पे मेरे पास एक नया स्टूडेंट है जिसका नाम है बबलू, तो अभी बबलू का लोकेशन मुझे नहीं पता वो कहाँ रहता है, तो मैं वो डालूंगा ही नहीं, ठीक है। अब यहाँ पे दूसरा डिसएडवांटेज क्या था कि मुझे नील लिखना पड़ रहा था और उसकी वजह से स्पेस वेस्ट हो रही थी। तो यहाँ पे अगर मुझे लोकेशन पता ही नहीं है और अगर मुझे पता नहीं तो मैं डालूंगा ही नहीं, तो स्पेस भी वेस्ट नहीं होगी, राइट। तो वो भी एडवांटेज हो गया, स्पेस वेस्ट नहीं होने वाली। Then third क्या था, अगर सपोज मुझे मदन लाल के बारे में उसका हॉबी भी पता है और सपोज अगर मुझे हॉबी भी उसका एंटर करना है तो मैं यहाँ पे नहीं कर सक रहा था, तो यहाँ पे मैं मदन लाल का हॉबी भी एंटर कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये सारे के सारे एडवांटेजेस है और भी बहुत सारे एडवांटेजेस होते हैं, ये बस समझाने के लिए मैं आपको बोल रहा हूँ। फॉर एग्जांपल और एडवांटेज होता है कि इसका जो NoSQL को जो हार्डवेयर होता है वो बहुत ज़्यादा सस्ता होता है। ये सारे एडवांटेजेस होता है, ये हम लोग पढ़ने वाले हैं बाद में फीचर्स में वगैरह, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब ये जो है ये NoSQL का एक प्रकार का डेटाबेस है। ऐसे NoSQL में अलग अलग चार प्रकार के डेटाबेस होता है। एक होता है की वैल्यू डेटाबेस, दूसरा होता है कॉलम डेटाबेस, तीसरा होता है डॉक्यूमेंट डेटाबेस और चौथा होता है ग्राफ डेटाबेस। अब इसके ऊपर एग्जाम में 10 मार्क का एक क्वेश्चन अलग से आता है, तो इसके ऊपर हम अलग से वीडियो बनाने वाले हैं जिसमें हम इन चार चीज़ों को गहराई में एक्सप्लेन करने वाले हैं। बट फिर भी अगर इन शॉर्ट में एक्सप्लेन करने जाओ अभी तो कॉलम डेटाबेस का मतलब होता है यहाँ पे चीज़ें कॉलम वाइज स्टोर होती है, ठीक है। अब एक चीज़ मैं यहाँ पे बोलना चाहूँगा कि ये जो है सारी की सारी चीज़ें इनको लिखने के लिए या ड्रॉ करने के लिए बहुत मेहनत लगती है, ये कहीं आसमान से नहीं टपकते हैं। मुझे वीडियो शुरू करने से पहले ये सब चीज़ें लिखनी पड़ती है, तो मैं चाहता हूँ कि बदले में आप एक छोटा सा लाइक कर दीजिए, राइट। अब आगे बढ़ते हैं, अब इसके डेफिनेशन के ऊपर जंप करते हैं। हमारा डेफिनेशन ये कहता है, अब आपको सारी की सारी चीज़ें आसानी से समझ में आ जाएगी। NoSQL, a NoSQL database provides mechanism for storage and retrieval of data that is modeled in means other than tabular relation used in relational database। मतलब रिलेशनल डेटाबेस में जो टेबुलर फॉर्म यूज होता है, अगर उसके अलावा भी अगर कोई डेटा है किसी और फॉर्म्स में, तो NoSQL में उसके वो NoSQL उसके लिए एक भगवान है, ओके, वो NoSQL उसका सहारा है, ठीक है। काइंड ऑफ ये मतलब बेसिकली वही जो मैंने आपको बताया, ठीक है, ये भी उसमें आता है एक्चुअली, ठीक है। तो ये है NoSQL के बारे में। अब मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपको वीडियो कैसा लगा। ये हमारा प्लेलिस्ट है, यहाँ पे आपको NoSQL, Hadoop सारे के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। बेसिकली सारे के सारे videos related to big data analytics, right. आप इस प्लेलिस्ट को अपने बाकी के भाइयों के साथ भी शेयर कर सकते हो ताकि उनकी भी मदद हो सके, ठीक है। Thank you for watching this video and have a nice day. Bye bye.